नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना ट्रस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए एमपी बोर्ड 12th क्लास के रिजल्ट को लेकर एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ लेकर आया हूं, एक खबर लेकर आया हूं, जिसके तहत आप लोगों को ये क्लियर करा सकूंगा कि आप लोगों के रिजल्ट में आखिर क्या परेशानी आ रही है। यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है, जब भी 10वीं और 12वीं क्लास के एग्जाम कराए गए थे जून के महीने में, उस समय काफ़ी सारे ऐसे कैंडिडेट्स थे जिनके घर में कोरोना मरीज मिलने की वजह से या फिर कुछ ऐसे उम्मीदवार थे जिनको कोरोना हो गया था, जिसके चलते उन लोगों के एग्जाम उस समय नहीं हो पाए थे। तो उन्हीं लोगों के लिए सरकार की ओर से, मध्य प्रदेश शासन की ओर से दोबारा से यहाँ पर टेस्ट करने के लिए विशेष परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, जिसके तहत इन लोगों को 20 जुलाई 2020 तक आवेदन करने होंगे। अब बात आती है दोस्तों रिजल्ट की कि आखिर सरकार की ओर से पहले ही बता दिया गया कि आप लोगों का जो रिजल्ट होगा वो जुलाई के तीसरे हफ्ते में आना है। तो इस बीच आप लोगों की जो विशेष परीक्षा कराई जा रही है इन लोगों की, इससे क्या आप लोगों के रिजल्ट पर फर्क पड़ेगा, इसमें डिटेल में चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं आपको लिखाऊंगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जिसमें आप लोगों की जो विशेष परीक्षा के बारे में ऐलान किया गया है। तो आप सभी लोगों को भाई बहनों से गुजारिश होगी कि एमपी बोर्ड 10वीं और 12वीं क्लास के पल पल के अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए मध्य प्रदेश के एकमात्र ट्रस्टेड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए। साथ ही दोस्तों हम डिटेल में चर्चा भी करेंगे एमपी बोर्ड 12th क्लास की रिजल्ट को लेकर कि आखिर आप लोगों की इस परीक्षा से रिजल्ट पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या आप लोगों का रिजल्ट जुलाई में ही आएगा या फिर इस परीक्षा की वजह से आपका रिजल्ट पोस्टपोन हो जाएगा। तो दोस्तों मैं माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल के ऑफिशियली प्रेस विज्ञप्ति पर आपको लेकर आया हूं, जो कि 13 जुलाई 2020 को जारी की गई थी। इसमें बोला गया है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित हायर सेकेंडरी परीक्षा वर्ष 2020 की शेष परीक्षा में वंचित छात्रों की विशेष परीक्षा आयोजन के आवेदन करने की तिथि घोषित। यहाँ पर दोस्तों आगे ये भी बोल रखा है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा हायर सेकेंडरी एवं हायर सेकेंडरी दृष्टिहीन मूक बाधिर दिव्यांग वर्ष 2020 की शेष परीक्षाएं 9 जून से लेकर 16 जून तक आयोजित करा दी गई थी, जिसमें आप सभी भाई बहनों अपने अपने एग्जाम दिए होंगे। वहीं पर विशेष कारणों से वंचित छात्रों के लिए विशेष परीक्षा का आयोजन करने के लिए सरकार ने निर्णय ले लिया है। अब कौन कौन सी विशेष परिस्थिति थी, उन परिस्थिति के बारे में चर्चा की गई है। जैसे कि पहले में बोला गया है कि कोई उम्मीदवार ऐसा हो जिसकी आप लोगों की जो उस समय रिपोर्ट पॉजिटिव आई हो, जब आप लोगों के एग्जाम चल रहे हो इस बीच में, तो वो रिपोर्ट का जो कागज़ होगा वो कागज़ लगाना होगा। उसके बाद वहाँ पर अगर आप लोगों को रिपोर्ट नेगेटिव आई हो लेकिन आप लोगों को क्वारंटाइन किया गया हो, ऐसे उम्मीदवारों को पेपर देने का मौका मिलेगा। उसके बाद ऐसे छात्र जो स्वयं क्वारंटाइन हैं अथवा उनके परिवार में कोई छात्र कोरोना पॉजिटिव होने के कारण उनको होम क्वारंटाइन किया गया था, यानी कि किसी छात्र के परिवार में किसी को कोरोना था तो उस समय उन सभी लोगों को क्वारंटाइन किया गया था, तो ऐसे लोगों को मौका मिलेगा। दृष्टिहीन मूक बाधिर छात्र स्वास्थ्य सुरक्षा के कारणों से उन लोगों को यहाँ पर मौका मिलेगा। और आप लोगों की 14 से लेकर 20 जुलाई तक एमपी ऑनलाइन कियोस्क के माध्यम से आप लोग आवेदन कर सकेंगे। आज हो चुकी है दोस्तों 17 तारीख, लेकिन आप लोगों की 14 तारीख से लेकर 20 तारीख तक आप लोगों के आवेदन शुरू हो चुके। 20 तारीख तक ऐसे लोग आवेदन कर सकेंगे जिनके लिए विशेष परीक्षा का आयोजन किया गया है, जो कोरोना वायरस की वजह से अपने एग्जाम्स नहीं दे पाए।
आगे दोस्तों यहाँ पे बोल रखा है कि यहाँ पे आप लोगों को 23 तारीख तक आप लोगों के जो भी अधिकारी होंगे वो इसको वेरीफाई करेंगे और 27 तारीख तक आप लोगों का जो ड्राफ्ट होगा आप लोगों के एग्जाम के लिए वो प्रपोजल बना के भेजा जाएगा। यानी कि यहाँ पे ये बोल दिया गया है कि आप लोगों को 27 तारीख तक आप लोगों की ये परीक्षा है इसकी, तो समझ लीजिए आप लोग फॉर्म भरेंगे, आप लोगों का वेरिफिकेशन होगा। अब सवाल यह आता है कि दोस्तों आप लोगों से बोला गया था कि जुलाई के आप लोगों का तीसरे हफ्ते में रिजल्ट आएगा, तो क्या इस विशेष परीक्षा से आपके रिजल्ट पर फर्क पड़ने वाला है? तो दोस्तों फिलहाल तो मैं आपको बता दूं कि अभी तो कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है, ना ही गवर्नमेंट की ओर से ऑफिशियली लेटर जारी हुआ है, प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है। लेकिन मैं इतना आपसे ज़रूर कह सकता हूं कि सरकार ने अगर आपको पहले बोल दिया कि आप लोगों का थर्ड वीक में आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है, तो आप लोग यहाँ निश्चिंत हो जाइए, 100% आप लोगों का रिजल्ट जुलाई के महीने में ही आएगा। आज हो चुकी है 17 तारीख, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका कि आप लोगों का रिजल्ट 15-16 को नहीं आने वाला। जैसे कि सभी यूट्यूब पे वीडियो बन रही थी कि रिजल्ट 15 को आएगा, 16 को आएगा, 17 को आएगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आप लोगों का रिजल्ट 15-16 को नहीं आने वाला। हाँ, लेकिन 15 से लेकर 21 के बीच में आप लोगों की सबसे ज़्यादा संभावित तारीख है 21, क्योंकि इसी में आप लोगों का रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। जैसे कि हमारे पिछले 2 से 3 दिनों से लगातार आप लोगों के कस्टमर केयर से बात हो रही है, जो भी टोल फ्री नंबर दिया है उस पर उनकी ओर से अभी तक कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं दी गई। इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि अभी तक डेट फाइनल नहीं हुई है किस डेट को आपका रिजल्ट डलना है। यहाँ पे कुछ ऐसे संभावनाएं भी जताई जा रही हैं कि आप लोगों के जो रिजल्ट हैं वो थोड़े और डिले हो सकते हैं। और यहाँ पर कुछ लोग ये भी बता रहे हैं, कुछ लोग ऐसे कुछ शिक्षक वगैरह हैं जिनके पास चार्ज है उस विभाग का, तो वो भी ये भी बता रहे हैं कि आप लोगों का रिजल्ट ये हो सकता है कि सारा रिजल्ट इकट्ठा भी आए। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइए, आप लोगों के रिजल्ट संबंधित जैसे ही कोई भी अपडेट आएगा सबसे पहले हम आपके लिए लेकर आएंगे। यहाँ पे जहाँ तक है 90% आप लोगों के पूरे चांसेस हैं कि रिजल्ट आप लोगों का अलग आएगा और विशेष परीक्षा वालों का रिजल्ट अलग आएगा। लेकिन अगर कुछ कारण ऐसे होते हैं जिनके तहत आप लोगों का रिजल्ट साथ में आता है तो दोस्तों आप लोगों का जो भी अपडेट होगा हम आपको बता देंगे। फिर भी दोस्तों आप लोगों से बस यही गुजारिश होगी, लगातार जुड़े रहिए चैनल से, जैसे ही कोई भी अपडेट आएगा उस पर हम सब मिलकर चर्चा करेंगे और आप लोगों का जो भी निष्कर्ष होगा वो निष्कर्ष निकाल लेंगे। साथ ही आपसे गुजारिश होगा दोस्तों, वीडियो पसंद आई, खबर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और mp board 12th क्लास की अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए।